आज की इस एपिसोड में हम डिसकस करने वाले हैं टाटा इस्टील स्टॉक के बारे में चुकि इस स्टॉक के कोटरली रिजल्ट 31st अक्टूबर को आने हैं और इससे पहले देखेंगे कि MD और CEO के तरब से बरी बाते कही गई यह जो हमने 7 मेगा मर्जर दिखा उसको लेकर के कि make sense to have simplified structure इस structure को जो मेगा मर्जर किया गया है इसका main purpose है सारे कारियों को simplified करना और जो एक milestone है near around 40 million tons steel के उसको 2030 तक के duration में अचीव करना इसके साथ ही देखेंगे CFO कौसिक ने भी यही बात कही है कि Tata Steel merger will simplify management help focus on business और इससे में देखेंगे इसके दो subsidiary टिन प्लेट और Tata Steel long product के result loss में रहे और इससे में stock के chart को भी देखें तो थोड़ा weak लग रहा है हलांकी Tata Steel ही नहीं overall अगर इसको technical ही देखेंगे तो metal sector भी समय downtrend दिखा है one month में देखेंगे तो minus 5% का जहां देखेंगे तो weekly time frame इस stock ने plus में ही return दिये है 0.10% और nifty metal का return negative में रहा है तो यहां से एगर एक bounce back आता है तो surely यह stock थोड़ा outperform कर सकती है लंबेस अवादी के लिए देखेंगे इस stock में अगर आपका निवेस horizon more than 2 to 3 year के लिए है तो 300 तक के जली levels दिखेंगे चुकि इससे में यह stock देखेंगे तो जो valuation है वो काफी cheap है PE3 के आसपास का है EPS जबकि more than 30 है तो long term investor बने रहे है बिलकुल बने रहे वह 104 के उपर ही buying करेंगे 30 October को result है और result में भी थोड़ा बहुत average दिख सकता है तो इससे में थोड़ा